नमस्कार, मैं समर के मुखर्जी और आप देख रहे हैं Digifilming. सक्सेस फिल्म श्रृंखला का यह तीसरा और अंतिम पार्ट है। अगर पहले के दोनों भाग आपने नहीं देखा हो तो जरूर देखें। आज हम बात करेंगे बाहुबली फिल्म के दोनों भागों की एक साथ। बाहुबली फिल्म श्रृंखला, जिसमें बाहुबली the beginning और बाहुबली the conclusion शामिल है, भारतीय सिनेमा में एक ऐतिहासिक सफलता बनाई है। बाहुबली के इतने सफल होने के 5 प्रमुख कारण हम आज बताएंगे। पहला, grand scale and visual spectacle. Baahubali अपनी भव्यता और दृश्य वो जबरदस्त नज़ारों के लिए जाना जाता है। फिल्मों में लुभावनी सिनेमेटोग्राफी, असाधारण सेट और larger than life action sequence थे, जिन्होंने एक अद्भुत सिनेमैटिक एक्सपीरियंस पैदा किया। प्रभावशाली प्रोडक्शन वैल्यू पर सावधानीपूर्वक ध्यान देने की वजह से फिल्म एक एपिक स्केल पर पहुंच गई, जिसने दर्शकों को अपनी विस्मयकारी विजुअल से मंत्रमुग्ध कर दिया। इस फिल्म ने वो गलती नहीं की जो आदि पुरुष फिल्म के मेकर्स ने किया, और वो था इमोशन के ऊपर भारी पड़ती वीएफएक्स। खराब डायलॉग और बेकार चरित्र चित्रण के अलावा बचकाना वीएफएक्स, ऊपर से फिल्म के कैरेक्टर्स का इमोशनल ना होना, दोनों ने मिलकर आदि पुरुष को ले डूबा। पर बाहुबली में वीएफएक्स को हमेशा ही इमोशन के अंतर्गत ही रखा गया। दूसरे पॉइंट पर आता है compelling narrative and mythology. Baahubali फिल्मों ने भारतीय पौराणिक कथाओं और लोक कथाओं में डूबी एक आकर्षक और जटिल कथा प्रस्तुत की। यह कहानी अमरेंद्र बाहुबली नाम के एक राजकुमार की यात्रा और अपने असली सिंहासन को पुनः प्राप्त करने की उसकी खोज पर आधारित है। दोनों ही फिल्मों ने कुशलतापूर्वक एक्शन, ड्रामा, रोमांस और माइथोलॉजी के तत्वों को एक साथ जोड़कर एक सम्मोहक गाथा बुनी, जो दर्शकों की एक विशाल श्रृंखला के साथ गूंजती रही। तीसरे पॉइंट पर आते हैं स्ट्रॉन्ग कैरेक्टराइजेशन। बाहुबली में वेल डेवलप्ड और मेमोरेबल चरित्र थे, जिन्होंने दर्शकों पर अमिट छाप छोड़ा। प्रभास द्वारा निभाया गया किरदार बाहुबली शक्ति, धार्मिकता और वीरता का प्रतीक है, जबकि राणा दग्गुबाती द्वारा निभाया गया एंटोगोनिस्ट भल्लाल देव शक्ति और चालाकी का परिचय देता है। अनुष्का शेट्टी, तमन्ना और राम्या कृष्णन सहित कलाकारों ने उल्लेखनीय प्रदर्शन किया, अपनी अपनी भूमिकाओं में डेप्थ और इमोशन जोड़ी। चौथे पॉइंट पर आते हैं इनोवेटिव एक्शन सीक्वेंस। बाहुबली में एक्शन सीक्वेंस एक विजुअल ट्रीट थे और उन्होंने भारतीय सिनेमा के लिए एक नया बेंचमार्क स्थापित किया। फिल्म में epic battle scenes, gravity defying stunts और इंप्रेसिव कोरियोग्राफी का प्रदर्शन किया गया, जिसे high level of technical experts के साथ एग्जीक्यूट किया गया। ढेर सारे एक्शन दृश्यों ने दर्शकों को आश्चर्यचकित कर दिया और फिल्म की अपार सफलता में योगदान दिया। पांचवा और लास्ट पॉइंट है पैन इंडियन अपील। देखिए, पहली बार ऐसा हुआ, बाहुबली ने क्षेत्रीय सीमाओं को पार किया और पूरे भारत के दर्शकों को आकर्षित किया।
फिल्म को वाइड डिस्ट्रीब्यूशन स्ट्रेटजी के साथ तेलुगु, तमिल, हिंदी और मलयालम सहित कई भाषाओं में रिलीज किया, जिसने विविध दर्शकों तक इसकी पहुंच सुनिश्चित की। प्यार, वफादारी और न्याय के साथ साथ विभिन्न कल्चरल बैकग्राउंड्स ने दर्शकों के बीच इसे भारी सफलता दिलाई। इसके साथ ही एस एस राजामौली के विजनरी डायरेक्शन, एक नई कहानी कहने की तकनीक और एम एम कीरावनी द्वारा रचित प्रभावशाली संगीत ने, जो बैकग्राउंड म्यूजिक है, ने बाहुबली को एक रिकॉर्ड तोड़ने वाली फ्रेंचाइजी बनने के लिए प्रेरित किया। फिल्मों ने जबरदस्त व्यावसायिक सफलता हासिल की और आलोचनात्मक प्रशंसा हासिल की, जिससे भारतीय सिनेमा में मील के पत्थर के रूप में अपनी जगह पक्की की। ये पूरी श्रृंखला आपको कैसी लगी, यानी तीनों जो सफल फिल्मों के बारे में हमने बताई तीन पार्ट में, वो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही कुछ फिल्मों के नाम आप भी सुझाइए ताकि उस पर हम टेक्निकल और एक्सपर्ट रिव्यू आप तक ला सकें। और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। नमस्कार।